अबिपेडिया पावरड बाई अभिमन्यू आईयस मैं हूं मुनेश कुमारी और सी सेट पेपर 2 की टी 5 सीरीज के अंदर आज का हमारा टोपिक है प्रोब्लम्स बेस्ट ओन ऐस्जीज जो आपका एजीज का टोपिक है इसके अंदर आपके एक सी दो कोश्चियन एगजाम के अंदर आ जाते हैं इस देखे आप इसको एक वरियेबर लेके भी कर सकते हैं लेट इस कंसीडर कि जो सन है सन की जो एज है जो सन है हम यह ले ले लेते हैं कि जो सन है वह एकसी एर्स का है तो अगर सन एकसी एर का है तो यहां पर क्या क्या है फादर इस नाइन टाइमस तो फादर कितने का हो गया आपका हां जी 9x हो गया तो फादर आपका हो जाएगा 9x एर्स clear and the mother is 8 times as old as the son so mother will be of जो mother है mother की age कितनी हो जाएगे आपकी 8x clear आप उसने क्या कहा है the sum of father and mother's age is 51 years तो यहाँ पर देखे father 9x है और mother 8x है that means 9x plus 8x is equal to कितना हो गया 51 17x is equal to कितना हो गया आपके पास में 15x 51 तो x की value कितनी आगी 3 आगी है clear है x कितना आगया आपके पास में 3 years clear अब यहाँ पर क्या था कि what is the age of sun और sun की age हमने क्या consider करी है x years that means the age of sun is 3 years clear so your answer will be d 3 years clear है हां जी और आप ratio method से देखे आप कैसे कर सकते हो कि यहाँ पर हम नहीं देखा कि father और sun की जो ratio है ratio कितनी आ रहे है आपके पास में father और sun की ratio जो है वो आपके पास में कितनी है 9 ratio one and father mother and son mother and son की जो ratio है वो कितनी है आपकी 8 ratio one अगर हम combined ratio निकालते हैं तो आपके पास में father, ratio, sun, ratio, mother कितनी आ रहे है देखो क्योंकि जो sun है वो दोनों cases में one आ रहे है तो ratio के topic के अंदर जब तिनों का ratio है वो मैंने आपको कराया था तो यहाँ पर देखिए कितना आ जाएगा आपके पास में one ratio eight ठीक है यह यहाँ पर बच्चे ratio है यह one नहीं है ठीक है तो यहाँ पर उसने क्या काया है कि the sum of father and mother's age is 51 father और mother की age 51 that means कि 9 plus 8 is equal to 51 तो यहाँ से हो गया आपके पास में 17 is equal to 51 so one will be equal to three और यहाँ पर देखिए sun का कितना है one that means sun की age कितनी हो जाएगा आपके पास में three clear है जो आपको अच्छा method लगे आप उसको चूज कर सकते हो आप दोनों method से question को कर सकते हो clear है तो next question की तरफ move करते है जो 2016 के अंदर आया था देखिए क्या है question the sum of ages of five members comprising a family three years ago was 80 years three years ago क्या कह रहा है कितनी है 80 years है ठीक है कितने members है बच्छे five members है clear हाँ जी अब उसके बाद में क्या कह रहा है the average age of the family today is same as it was three years ago तीन साल पहले जो average थी उतनी ही आज है that means कि अब हमें पहले एक बार यहां से average देखनी है कि पहले average कितनी थी तो average जो है पहले आपके कितनी गिम आत थी average आपको पता कैसे निकालते है sum of observation divided by हाँ जी यहाँ पे कितने member है five है तो three years ago जो आपकी average है वो कितनी थी 16 थी ठीक है अब after three years means present की बात कर रहा हो तो present में भी अभी जो वो कह रहा है कि जो average है वो कितनी है 16 ही है यही कहा है उसने क्या कहा है देखो यहाँ पे given है the average age of the family today is the same as it was three years ago जितनी की तीन साल पहले थी उतने ही आज है because of addition of a baby during the intervening period clear है that means कि अब कितने लोग होगी six members है तो six members का total कितना हो जाएगा हाँ जी six member की जो total age है बच्चे वो कितनी होगी इसको आप six के साथ में multiply करोगे पहले आपके पास में five members थे अब आपके पास में उसने कहा है कि average तो same यह that means average is 16 and the total number of person are six ठीक है जी तो यह कितना होगी आपके पास में हाँ जी यह होगी आपके पास में ninety six अब जो five members थे हमारे जो पुराने five members थे उनकी अब five members present age कितनी हो जाएगी आप देखो तीन साल पहले एक member की तीन साल कम थी उमर अब तीन साल के बाद में एक की तीन साल बढ़ गी प्यों पास जनों की total कितनी addition हो गया आपके 15 तो 80 तो पहले ही था total ठीक है और three के according 15 यह हो गया that means कि जो अपने पास में पहले five members थे उनकी age कितनी होगी 95 अब one का difference आ रहा तो one year की इसकी एक जो sixth member है six member जो उसने कहा है कि एक baby जो है addition of the baby हो गया है तो यहाँ पे जो sixth member है that is a baby तो बुसकी age कितनी हो जाएगी obviously कितनी हो जाएगी यहाँ पे आपके पास में 96 minus 95 one year clear हाँ जी तो answer के आ जाएगा आपके पास में be option will be your answer यहाँ पे देखो एक बार दुबारा से मैं आपको समझा रही हो उसने कहाया कि तीन साल पहले before three years ago जो आपके पास five members है उनका total कितना है 80 है ठीक है so average will be 80 by 5 that means 16 अब presently कह रहा है कि at present the average is again 16 same average और आप total number of members कितने है six है तो total six कितना हो गया 16 into 696 अब उसने साथ में यह भी कहाया कि five members जो है जो आपके पास में all five members थे तो उनका three years के बाद में कितनी हो जाएगी present देखो यह तीन साल जैसे मान लीजिए मान लो एक person है ठीक है वो अभी five years का है ठीक है अब तीन साल बाद कितना हो जाएगा वो eight years का हो जाएगा तो यहां पे हमारे पास में difference कितना आ गया तो यहां पर हमने क्या किया है यहां पर फिफटीन एड कर दिया एक टीके अंदर डैट मींस कि जो अपने पुराने फाइव मेंबर्स थे उनका टोटल कितना है आज आपका 95 है और जो नया मेंबर है तो जो की एक क्या है बेबी है तो वो कितने साल का यह दैट मींस कि यह बन यहर ओल्ड क्लियर है है ओकि नेक्स क्यों गूश्चन की तरफ मुव कर रहे है और एक पिछले साल किसी भी नूंबर का स्केर थी and it would be cube of a number next year what is the least number what is the least number is the years he must wait for his age to become the cube of a number again तो यहाँ पे देखिए that means एक तो last year कह रहा है यहाँ पे देखो क्या है last year और यहाँ पे बच्चे आपके पास में क्या है next year मान लेजिए यह है अपना पास में present यह present age होगी ठीक है जी अब present से यह होगी आपने पास में last year ठीक है और यहाँ पे यह क्या कह रहा है क्या है आपका next year clear अब उसने साथ में क्या का है कि यहाँ पे यह किसी number का क्या है square है कोई भी number है n उसका square था और यहाँ पे कोई भी number है आपके पास में यहाँ पर क्या है? एक cube बन के आ रहा है. That means कि इन दोनों के बीच में यहाँ पर कि कितने का difference होना चाहिए square और cube के बीच में? 2 का difference होना चाहिए. यह point बिल्कुल clear हो गया है. तो अब देखते हैं. अब यहाँ पर cube देखते हैं किनका? One का cube कितना होता है आपके पास में? यह लिखती हूँ मैं cube ठीक है और यहाँ पर मैं लिखरी हूँ बच्चे square ठीक है? अब देखो. One का cube 1, 2 का cube कितना होगे आपके पास में? 8, 3 का cube कितना है? 20, 7, 4 का cube कितना है? 60, 4 इसी तरह से अगर हम square देखते हैं तो 1 का square 1, 2 का square आपके पास में 4, 3 का square 9, 4 का square 16, 5 square 25, 6 square 36 तो यहां से देखे किसी square और cube के अंदर आपको 2 का difference नजा रहा है तो बिल्कुल यहां पे आपके पास में 2 का difference नजा रहा है कि यहां पे यह जो है वो कितना है 25 है और यहां पे कितना है 27, that means his present is, कितनी होगे आपके पास में यहां पे 26, जो x है Mr. X है, देखें, यह Mr. X है, तो यहां से हमें क्या find out हुआ है, कि उसकी present is, कितनी आगे आपके पास में 26 आगे, clear, हां जी, इसमें कोई भी doubt हो, कैसे आया देखें, यहां से हमने देखा कि जो square है, वो कितना है 25, और यहां पे जो cube है, वो कितना है 27, that means his present is, is 26, आप देखो, यहां पे अपनी जो statement थी, कि last year कितनी है, किसी number का square था, ठीक है, और next year किसी number का cube है, clear है, अब आगे question में क्या है, what is the least number of years, he must wait for his age to become the cube of a number again, means कि next time वो cube कब होगा, तो देखो कब होगा, 27 के बाद में अगर हम cube देखते हैं, तो कब होगा, 64 जो है, वो cube है, ठीक है, that means कि कितनी साल के बाद में next time cube होगा वो, cube क्या है आपके पास में, 64, तो कितनी साल के बाद में वो 64 बनेगा, अभी उसकी age कितनी है बच्चे, 26 है, तो after 64 minus, कितना है आपके पास में, 26, तो कितना हो जाएगा यह आपके पास में, बच्चे, 38 हो जाएगा, ठीक है, that means after 38 years, his age will become the cube of a number again, तो आणसर आजाएगा आपके पास में, B, clear है, जिन जिन स्टुडेंट्स को कोई प्रोब्लम आ रही है, तो वहाँ पे आप कमेंट भी कर सकते हो, कि हंजी मैंडम ये question जो है, इसमें प्रोब्लम आ रही है, या आपको class अच्छी लग रही है, तो भी आप कमे कर सकते हो, हमारा जो course है, इसके अंदर क्या है, कि अगर आप particular कोई भी course परचेज करना चाहते हो, माल लेजी, ages है, ठीक है, आपको ये लगता है, कि मेरा ages का topic है, इसके अंदर मुझी थोड़ी सी practice की और ज़रूरत है, तो मैं complete course क्यों लूँ, ठीक है, हमारा cset का complete course भी available है जिसके अंदर आपको हर एक topic के उपर video lectures मिलेंगे, ठीक है, study notes मिलेंगे, आपको, आपको जो है, MCQs, questions मिलेंगे, ठीक है, तो आप वो भी purchase कर सकते हो, इसके अलावा, अगर आपको लगता है, कि मैं किसी particular topic मेरा week है, तो मैं सिरफ वही particular topic purchase करना चाहता हूँ, तो उसके आपको उसकी के उपर study notes और MCQs भी मिलेंगे, तो जो जो students willing है, तो हमारे description के अंदर link अवलेबल है, और जो particular course है, वो उसकी range is 99 रुपीज से start हो रही है, कोई भो ज़्यादा costly नहीं है, तो जो भी students willing है, तो description के अंदर link अवलेबल है, और कोई problem आ रही है, आपको course को purchase करने में, तो आप नीचे comment के अंदर, comment section के अंदर हमें लिखके बता सकते हैं, we will help you definitely, so next question की तरफ मोग कर रहे है, जो कि आपके पास में 2019 के अंदर आया था, ठीक है, हांजी देखिए, क्या है, कि in 2002, Minoo's age was one third of age of Mira, in 2002, Minoo's age was one third of age of Mira, तो देखिए बच्चे आप यहां पे, अगर हम Minoo की age को एक variable लेते हैं, माल लेते हैं, कि Minoo की age कितनी है, x, तो Mira के आपको कितनी लेनी पड़ेगी, one by three x, इससे अच्छा है कि हमारी fraction में value जाए, हम ऐसे ले सकते हैं, कि Mira की age हम ले लेते हैं, x, तो Minoo की कितनी हो जाएगी, 3 x हो जाएगी, clear है, तो यहां से हम ले लेते हैं, कि जो Mira है, let us consider, Mira's age in 2002, 2002 कितनी है, x years, clear, तो यहां पे Minoo की age कितनी हो जाएगी, यहां पे उसने क्या कहा है, कि जो Mira है, जो Minoo है, Minoo की age, Minoo's age was one third of Mira's age, तो Minoo की age जो है, हम सोरी, यहां पे Minoo की age ले रहे थे, अगर हम यहां से Mira की age को x लेते हैं, तो आपको Minoo की age कितनी ही लेनी पड़ेगी, बच्चे, x by 3 लेनी पड़ेगी, तो आपकी fractional value आ जाएगी, तो इसलिए अभी मैंने आपको समझाया है, कि हम क्या ले लेते हैं, इससे अच्छा, यहां पे Minoo's की age है, वो one third है, ठीक है, तो यहां पे Minoo की age को हम ले लेते हैं, x, ठीक है, तो Mira की age कितनी हो जाएगी, हां जी, Mira की age कितनी है, that means, 3x है, देखो, इसमें कोई भी doubt हो आपको, यहां पे क्या कह रहा है, कि Minoo's age is one third of Mira, अब देखो, Mira की 3x है, ठीक है, मैं आपको से एक बार दुबारा बता देती, one third है, one third, अब इसका देखो, one third अगर आप करते हो, तो one third कितना हो गया, आपका निकल के आगया, देखो, x निकल के clear, तो यहां पे हमने क्या के लिया, कि Minoo की age को x ले लिया, ठीक है, और Mira की age को हमने कितना consider कर लिया, 3x, clear, अब आगे क्या given है, कहता है, कि where as in 2010, अब यह बात हो रही है, 2002 की, यहां पे है 2010, that means कि after 8 years कह रहा हो, कितना है, after 8 years, तो after 8 years, after 8 years, 8 years क्यों लिया बिटा मैंने, क्योंकि यहां पे आपके पास में 2010 गीवन है, पहले 2002 था, अब 2010 गीवन है, तो यहां से आपके पास में जो Minoo है, ठीक है, तो Minoo की age कितने हो जाएगी, 3X प्लस 8 हो जाएगी, clear, और जो Mira है, Mira की age after 8 years कितनी हो जाएगी आपके पास में, 3X प्लस 8 हो जाएगी, देखिए, इसमें कोई भी doubt हो अपने को, clear, अब जैसे जैसे इसने statement दी हुई है, उसी तरह से आप क्या करोगे, इसको write down करोगे, यहाँ आप कहा रहा है कि Minoo, Minoo's age was half, Minoo's age, तो हम Minoo की age लिख लेते हैं, Half of that Mira, Mira की कितनी है देखिए, 3X प्लस 8 है, clear, हाँ जी, अब आप इसको solve करोगे, तो यहाँ पर इधर आपका 2 आगया, 2X प्लस 16 विल बी इक्वल टू 3X प्लस 8, तो यह देखिए, X की value यहाँ से आपके पास में कितनी आ जाएगी बच्चे, 8 आगे है, clear, that means कि जो आपकी Mira है, X जो है, X की हम किसम की age हमने consider करी थी 2002 के अंदर, जो 2002 के अंदर मिनू है, जो 2002 है बच्चे, इसके अंदर मिनू की age देखते हैं हम कितनी है, कितनी आगे है यहाँ से आपके पास में मिनू की age, 8 years है, मिनूज is in 2002, will be 8 years, 8 year है, clear, अब साथ में उसने क्या काया है, question के अंदर, कि what is मिनूज year of birth, अब वो 8 year की है, that means कि उसका बर्थ before 8 years हुआ है, तो before 8 year 2000 से, before 8 year कौन सा year होगा आपका, 2002 minus 8, तो उसका बर्थ कब हुआ है, इस हिसाब से आपके पास में, 1994 के अंदर उसका बर्थ हुआ है, clear, हाँ जी, बिल्कुल समझे आगया question, तो उसकी date of birth क्या आगी मिनू की, 1994, clear, दुबारा से repeat कर देते हैं, यहाँ पर हमने मिनू की age को consider किया है, X year, so मिनू's age will be 3X, after 8 year, मिनू's age will be X plus 8, and मिनू's age will be 3X plus 8, and in the question, there is a statement, मिनू's age was half of age of मिनू, so, we write down here, X plus 8 is equal to 1 by 2 of 3X plus 8, तो यहाँ से जब आप इसको solve कर रहे हो, you will get X is equal to 8, so मिनू's age in 2002 is 8 years, and her date of birth, जो date of birth है उसकी, वो कितनी हो गए आपकी, हाँ जी, 2002 minus 8 to 1994, clear, हाँ जी, तो next question की तरफ move कर रहे हैं, next question है आपकी screen पर, जो कि 2019 में आया था, 2019 पर आपके age based two questions थे, इसके अलावा कुछ questions हाँ पहले भी age based कर चुके हैं, बाकि topics के अंदर, जो कि आपके paper में आये हुए थे, अभी मैंने वो उन topic पर based question थे, तो उस topic पर भी करवाए हैं questions, तो आप यह नहीं मान के चल सकते हैं, हमजी, दो ही question आते हैं, एक ही question आता है, question को combine कर देते, like percentage के साथ में combine हो गया, average के साथ में आपका ages कंबाइन हो गया, ठीक है, तो ratio के साथ में आपका ages कंबाइन हो गया, तो किसी भी तरह से आपका question आता है, inequality पर बेस्ट भी आपका ages पर question आया है वाथ 2016 में जो कि हम inequality वाला जब topic करेंगे उसके अंदर करेंगे question क्या है कि इना वाज बोर्न 4 years after her parents marriage, her mother is 3 years younger than her father and 24 years older than इना who is 13 years old देखो जब who आ जाता है यहाँ पे that means कि जो आपका second variable है इसकी बात हो रही है इना की बात कर रहा है ठीक है at what age did इना's father get married तो यहाँ पे देखे जो इना है इना है ठीक है oh कितने years की है आपकी 13 years old है इना is 13 years old now and her mother mother is 24 years older than इना that means कि mother जो है वो कितनी है 24 years older है that means कि इस time presently her mother is of 37 years देखी simple सा question है mother की age presently क्या है 37 years and यहाँ पे आपके पास में गियन है कि her mother is 3 years younger than her father जो उसकी mother है वो father से 3 साल छोटी है that means her father is of 40 years बिल्कुल सिंपल है हाँ जी father की age कितनी होगी यहाँ से आपके पास में 40 years होगी है clear अब question क्या है what is what age did इना's father get married मतलब कि जब उनकी marriage हुई थी इना के mother father की उस time पे इना के father की age कितनी थी अब यहाँ पे देखिए बच्चे आपके पास में कितना देखिए कि 13 year की तो इना अभी है ठीक है इसके अलावा four years वो आप consider करके चलिए तब उसके father भी जब उसका birth हुआ था वो four years के बाद हुआ है that means कि 13 यह होगे आपके पास में और four years आपके पहले बाले होगे clear तो जो उसके father साब थे उनकी age उस time पे कितनी होगी 40 minus 17 तो बच्चे कितनी हो जाएगी 23 years आ जाएगी clear है हाँ जी easy question था 23 years दुबारा से repeat कर देते हैं यहाँ पे कह रहा है कि her mother is three years younger than father and 24 years older than ina who is 13 years old that means ina is 13 years old ina की हमने ले ली यहाँ से 13 years old है so her mother will be 37 years old present at present her mother is of 37 years and her father is of 40 years 40 years because because in the question there is a statement her mother is three years younger than her father so her father is of 40 years at present अब जो question है question में कहा है कि at the time of marriage what was the age of father तो at the time of marriage father was 40 years के तो अभी है presently minus हमने इना की एज प्लस four years वो time जिसके बाद में उसका बर्त हुआ तो वो सारा minus कर दिया है तो यहाँ पे value आगे 23 years तो students जिन जिन students ने अभी तक अपने आपको रेजिस्टर नहीं किया है description में link अब लेबल है आप अपने आपको रेजिस्टर करवा सकते हैं और इसमें आपको यह है कि आपकी जितने भी अभी तक हमने previous year question करवाई है तो आपको step by step सारे के सारे question मिल जाएंगे like percentage, average, number, system हर एक topic के उपर आपके previous year के question देखो हम हर एक year के जितने भी questions हैं उसके अंदर से आपके लिए question find out करते हैं किसी particular topic के उपर ताकि आपको same type के questions एक जगह पर मिल सके तो students thank you so much आज के लिए इतना ही next class में आपके लिए next topic लेके आते हैं thank you so much